दोस्तों, Investing Gyan यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं एस I P में तो ये प्लान आपके लिए है। इस प्लान में हम लोग बात करेंगे कि कैसे आपके पैसे डबल, ट्रिपल और कई गुना बढ़ सकते हैं इस एक छोटे से प्लान को लेने के बाद, और बहुत ही मिनिमम अमाउंट का इन्वेस्ट करके आप बहुत ही अच्छा Return पा सकते हैं। पूरा कैलकुलेशन के साथ सब कुछ बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप बैंक में कोई भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपको मैक्सिमम कितना Return मिलता है? दो, तीन, चार, इससे ज्यादा कोई भी बैंक आपको नहीं देने वाला, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी अच्छे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर देते हैं तो आप बहुत ही जल्द बहुत अच्छा Return पा सकते हैं। तो कौन सा वो म्यूचुअल फंड है जिसमें आपको दो हज़ार तेईस में इन्वेस्ट करना चाहिए और अभी के ट्रेंड में वो अच्छा चल रहा है, ये बताएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं sbi mutual fund की, जिसके बारे में बात कर रहा था कि ये फंड जो है स्मॉल कैप फंड अभी बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है और इसमें जो ट्रैक रिकॉर्ड इसका है, प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड, उसके अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा Return लोगों को दे चुका है। तो इसी बारे में बात करेंगे क्या क्या कितना Return आपको मिलने वाला है कितने सालों में। उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं, म्यूचुअल फंड या शेयर मार्केट जो भी है ये थोड़ा सा रिस्की होता है, तो सिर्फ मेरे वीडियो के देखने से आप जाके इन्वेस्ट ना कर दें। आप पहले खुद इसके बारे में एनालिसिस करें। हो सकता है कि एस बी आई से भी बेटर कोई फंड आपको मिल जाए, कोई एस I P का प्लान मिल जाए तो आप वहां भी कर सकते हैं या कोई और दूसरे जगह कर सकते हैं। मैं एक जो ट्रैक रिकॉर्ड है, जो डेटा अवेलेबल है इसके वेबसाइट पे या अदर वेबसाइट पे, इंटरनेट पे, उसको लेके मैंने रिसर्च किया और मुझे ये सही लगा मेरे अकॉर्डिंग, तो मैं उस पर आपको ये वीडियो बना के दे रहा हूँ। तो इसको आप फाइनल डिसीजन ना माने, मेरे बातों पे पूरी तरह का हंड्रेड परसेंट आप मेरे बातों को मानकर कोई इन्वेस्टमेंट ना करें, आप अपने बुद्धि और विवेक से अपना निर्णय लें। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो वो जो प्लान का नाम है वो है S B I small cap fund. S B I small cap fund का जो ट्रैक रिकॉर्ड है ये है लास्ट फाइव ईयर का अगर हम लोग देखें तो पच्चीस पॉइंट पैंसठ परसेंट का इन्होंने Return दिया। लास्ट थ्री ईयर का देखें तो तैंतीस पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट का Return दिया और लास्ट वन ईयर में बीस परसेंट का Return दिया, आप देख सकते हैं। और ये डेटा नेट पे अवेलेबल है। हो सकता है जब आप चेक कर रहे हो उसमें थोड़ा सा आगे पीछे हो जाए, बट ज़्यादा का डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिले क्योंकि डेटा डेली थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते रहते हैं। अब बात करें जब आप इसमें इन्वेस्ट कर देते हैं तो आप अगर वन ईयर के बीच में इसको एग्जिट करना चाहते हो तो आपको जो एग्जिट लोड है वन परसेंट आपको चुकाना होगा, ठीक है। इसके बाद इसकी फंड साइज की बात करें तो ये पंद्रह हजार तीन सौ अड़तालीस करोड़ का इसका फंड साइज है। इसमें आप मिनिमम पांच सौ रुपये जमा करके आप एस I P start कर सकते हैं।
अब बात करें इसके जो कौन कौन सी कंपनी में इसके पैसे लगे हैं, तो वो आप देखिए, Blue Star Limited, Vedant Fashion, V Guard Industry, Finolex Industry, Lemon Tree Hotel. ये जो मोस्ट सबसे ऊपर जिसमें सबसे ज्यादा इसके इन्वेस्टमेंट हुए हैं वो कंपनी ये है। अब बात करते हैं हम लोग इसका Return कितना मिलेगा, और मिनिमम लेके चलते हैं एक हजार पर मंथ अगर आप एस I P में डालते हैं इस प्लान में, तो पांच साल का अगर कैलकुलेशन देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट आपने किया हर महीने एक हजार, पांच साल में साठ हजार रुपये का आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया। एस्टिमेट Return की बात करें तो सैंतीस हजार छह सौ अंठावन रुपये आपको Return में मिलेगा, और टोटल वैल्यू देखा जाए तो साठ हजार ये और सैंतीस हजार छह सौ ये, तो टोटल संतानवे हजार का आपको Return मिलने वाला है अगर आप पांच साल के लिए करते हैं एक हजार वैल्यू पे, एक हजार अमाउंट पे पर मंथ। लेकिन यही अगर आप दस साल के लिए कर देते हैं तो आपको लगेगा कि यहाँ संतानवे दो लाख हो जाएगा, लेकिन जी नहीं, आप इन्वेस्ट तो कर रहे हैं एक लाख बीस हजार, एस्टिमेट Return आपको दो लाख सोलह हजार का मिल रहा है, जो टोटल जोड़ के तीन लाख छत्तीस हजार कुछ हो जाता है, आप देख सकते हैं। और जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाएंगे ये मल्टीप्लीकेशन होता जाएगा। ये कैसे होगा आपके अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे संतानवे हजार था तो मैक्सिमम दो लाख होने चाहिए, लेकिन यहाँ तीन लाख छत्तीस हजार हो गए। ये कंपाउंड का कंपाउंड इंटरेस्ट का गेम है सारा। तो कंपाउंडिंग में जैसे जाइएगा तो आप करोड़पति बन जाइएगा। इसीलिए लोग कहते हैं कि लॉन्ग टर्म में भरोसा रखना चाहिए, शॉर्ट टर्म में नहीं। लॉन्ग टर्म में आपको हंड्रेड परसेंट Return मिलता है और अच्छा Return मिलता है। अभी मैं और दिखाऊंगा आपको। ये दस साल तक हम लोग गए, अब चलते हैं बीस साल। अगर सेम अमाउंट एक हजार पर मंथ आपने बीस साल तक जमा किया तो आप जमा करते हैं दो लाख चालीस हजार, लेकिन आपको Return मिल रहा है इक्कीस लाख तीन हजार चार सौ सतासी। टोटल देखा जाए तो तेईस लाख तैतालीस हजार चार सौ सतासी रुपए का आपको Return मिलेगा। मात्र आपने जमा कितने किए, दो लाख चालीस हजार। ये बीस साल की बात कर रहा हूं। और अगर मान लिया जाए आपकी एज है पच्चीस साल और आपने इन्वेस्ट कर दिया अट्ठाईस साल के लिए, टोटल तिरपन साल को आप लेके तिरेपन के एज में जो आपको Return मिलेगा वो आपको शॉक कर देगा। आप देखिए अट्ठाईस साल के लिए आप इस प्लान को लीजिए और आपने तीन लाख छत्तीस हजार इन्वेस्ट किया इसमें, लेकिन आपको Return जो मिलेगा वो छियानवे लाख चौसठ हजार आठ सौ अड़तीस मिलेगा। और टोटल जोड़ के देखा जाए तो एक करोड़ के वैल्यू में ये हो जाता है। अब एक चीज बोलेंगे कि ये किस कितने परसेंट पे आपने कैलकुलेशन किया, जो चीज मैंने आपको नहीं बताया। आप यहां देखेंगे जो लास्ट ये आप रिकॉर्ड देख रहे हैं बीस परसेंट, तीन साल में तैंतीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, मैंने बीस परसेंट भी नहीं लिया। मैंने जो कैलकुलेशन किया है, आपका जो ये कैलकुलेशन है ये ओनली मैंने अट्ठारह परसेंट पे किया है।
अगर ये आपको अट्ठारह परसेंट भी Return देता है ना, और आप एक एक हजार रुपये हर महीने जमा करते हैं अट्ठाईस सालों तक, तो आपको ये एक करोड़ हो जाएगा। आपने जमा तो किए मात्र तीन लाख छत्तीस हजार, लेकिन आपको Return में ये मिल सकता है एक करोड़ रुपए, ये अठारह परसेंट पे। और जैसा इसका ट्रैक रिकॉर्ड है, ऐसा तो जरूर है कि ये अठारह परसेंट बीस परसेंट Return देगा। तो एक अच्छी म्यूचुअल फंड के लिए इन्वेस्टमेंट, छोटे इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा फंड मेरे अकॉर्डिंग लगता है। बट आप लोग इन्वेस्ट करने से पहले एक बार जरूर इसके बारे में अच्छे से रिसर्च कर लें, फिर इन्वेस्ट करें। तो आशा करते हैं सब कुछ आपको समझ में आया होगा। फिर भी किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, वहां पर अपने सुझाव कुछ भी अपने क्वेश्चन डाल सकते हैं, उसका आंसर देने की पूरी कोशिश की जाएगी। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर तो जरूरी है और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।